Namskar Dosto, welcome to success drift. यदि इरादे नेक हो और हौसले बुलंद हो तो सफलता आपके कदम चूमती है। इस बात का जीता जागता उदाहरण है दुनिया के सबसे अमीर शख्स और Amazon के मालिक Jeff Bezos. कई कंपनियों में काम करने के बाद Jeff Bezos ने एक ऑनलाइन बुक स्टोर खोला था जिसने उनकी किस्मत बदल दी। और आज हम Jeff Bezos की सफलता के बारे में ही बात करने वाले हैं। Jeff Bezos के पास आज यानी कि 16 मार्च 2021 को एक सौ इक्यासी बिलियन यूएस डॉलर की संपत्ति है और जबकि उनकी कंपनी Amazon की कुल संपत्ति 2020 में 321 बिलियन यूएस डॉलर की थी। Jeff Bezos का जन्म 12 जनवरी 1964 में अमेरिका के न्यू मैक्सिको में हुआ था और उनके पिता 18 महीने की उम्र में ही उन, उन्हें और उनकी मां को छोड़कर चले गए थे। फिर कुछ दिनों तक उनकी मां ने उनको अकेला पाला और Jeff Bezos जब 4 साल के हुए तो उनकी मां ने माइक बेजोस नाम के एक आदमी से शादी कर ली, जिस उस दिन के बाद उनका सरनेम बेजोस हो गया। फिर शादी के बाद उनका पूरा परिवार ह्यूस्टन शिफ्ट हो गया। Jeff Bezos के अंदर बचपन से ही चीज़ों को खोलकर देखने की जिज्ञासा थी, इसलिए Jeff Bezos चीज़ों को बार-बार खोलकर देखते और ये जानने की कोशिश करते कि कैसे वो चीज़ काम करती है। Jeff Bezos ने प्रिंसटन यूनिवर्सिटी से कंप्यूटर साइंस में डिग्री हासिल की। फिर उन्होंने आगे चलकर वॉल स्ट्रीट में भी काम किया और भी बहुत सारी कंपनियों में उन्होंने काम किया। फिर उन्होंने सोचा कि वो कब तक दूसरों की कंपनियों में काम करते रहेंगे, इसलिए उन्होंने खुद का अपना एक बिजनेस शुरू करने के बारे में सोचा। तो अपना बिजनेस स्टार्ट करने से पहले उन्होंने लोगों की डिमांड को समझने की कोशिश की। जब उन्होंने लोगों की डिमांड को समझा तो जाना कि आने वाले समय में ऑनलाइन बिजनेस की डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ने वाली है, तो इसी फील्ड में अगर बिजनेस स्टार्ट किया जाए तो आगे जाकर बहुत प्रॉफिट होने वाला है। जब Jeff Bezos नौकरी छोड़कर Amazon को शुरू करने के बारे में सोच रहे थे तो उन्हें इस बात में बहुत ज़्यादा रिस्क लग रहा था। फिर, फिर उन्होंने सोचा कि जब वो 80 साल के हो जाएंगे तो उन्हें ये नौकरी छोड़ने का अफसोस नहीं होगा, लेकिन इस बात का अफसोस ज़्यादा होगा कि इस ऑनलाइन गोल्डन अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा नहीं उठाया। इसलिए फिर उन्होंने उन्नीस सौ चौरानवे में अपनी अच्छी खासी नौकरी को छोड़ दिया और फिर अपने घर के garage से ही ऑनलाइन कंपनी की शुरुआत की। इसकी शुरुआत किताबें बेचने से शुरू की गई। ऐसा इसलिए भी था क्योंकि Jeff Bezos को किताबें ज़्यादा पसंद थी। उन्होंने 3 कंप्यूटर और कुछ कर्मचारियों के साथ अपनी कंपनी की शुरुआत की। जेफ के माता-पिता ने भी इन-, उनकी खूब हेल्प की और हालांकि जेफ का बिजनेस मॉडल उनके माता-पिता को समझ नहीं आ रहा था क्योंकि वो इंटरनेट के बारे में नहीं जानते थे, लेकिन Jeff Bezos पर पूरा विश्वास था। जेफ ने अपनी कंपनी का शुरुआती नाम रखा कैडबरा, फिर आगे चलकर इसका नाम बदलकर रिलेंटलेस डॉट कॉम रखा, लेकिन ये नाम भी उनके दोस्तों को पसंद नहीं आया और उन्नीस सौ पंचानवे में इसका नाम बदलकर दुनिया की सबसे बड़ी नदी Amazon के नाम पे रखा गया, क्योंकि वो अपनी कंपनी को दुनिया की सबसे बड़ी ऑनलाइन बुक सेलर कंपनी बनाना चाहते थे, इसलिए इसका नाम Amazon डॉट कॉम रखा। 2 महीने में Amazon ने 45 से अधिक देशों में किताबें बेच दी। ये Amazon की पहली सफलता की सीढ़ी थी। उसके बाद हर एक हफ्ते की बिक्री बीस हज़ार डॉलर तक पहुंच गई। और यही समय था जब जब Jeff Bezos की कंपनी Amazon ज़मीन से आसमान तक की ऊंचाइयों तक पहुंच गया था और आगे चलकर इस पर हर एक तरह की सामान को बेचा जाने लगा और इसी तरह Amazon दुनिया की सबसे बड़ी ऑनलाइन शॉपिंग कंपनी बन गई। और आज Amazon पे काफ़ी services प्रदान करती है, जैसे कि Kindle, Amazon Prime Video, Amazon Prime, Amazon Alexa, Amazon App Store, Amazon Musics और Amazon वेब सर्विसेज और भी बहुत सारी services Amazon प्रोवाइड करती है। और Amazon की वजह से ही आज Jeff Bezos आज दुनिया के सबसे अमीर व्यक्तियों में जाने जाते हैं। तो देखा दोस्तों कैसे एक Jeff Bezos ने एक सपना देखा और उसे पूरा करके दिखा दिया। Jeff Bezos का मानना यह है कि अगर आपके पास दूर की सोच हो और जीवन में बड़े निर्णय लेने से नहीं चूकते हैं तो आप भी एक सफल बिजनेसमैन बन सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। लाइक करें अगर वीडियो काम की लगी हो तो, और कमेंट करके बताइए कि मैं और कौन से मेंटर और बिजनेस के बारे में वीडियो बनाऊं, और शेयर करें इस वीडियो को उन लोगों के साथ जिन्हें बिजनेस में इंटरेस्ट हो या जो कुछ बड़ा करना चाहते हो लाइफ में। और सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को हर संडे ऐसे ही वीडियो देखने के लिए, और बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक करें वरना आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा और आप वीडियो मिस कर दोगे। और अगर आप ये वीडियो फेसबुक या इंस्टाग्राम पे देख रहे हैं तो हमारे पेज Success Drift को फॉलो और लाइक करना मत भूलिएगा। और फाइनली थैंक्स फॉर वॉचिंग।